श्री कुंज बिहारी श्री हरिदास विठल विपुल बिहारिन दास जैजै शामा जैजै शाम और जैजै श्री व्रिंदावन धाम रिंदावन धाम को वास बलो जहाँ पास बहें यमना पट्रानी शामा प्यारी कुंज बहरी जैजश्री रिदास दुलारी बुल बांके बहरी लाल की जै परसाने वाली रादारानी की जैस्वामी जो महराज की देतों जो आप द्वजा देख रहे हैं यह द्वजा है द्वारकादीश जी की यहाँ पर राजा स्वरूप में हमारे काना जी विराजमान है और यह स्थान है तलादान मंदिर यानि की तुलादान मंदिर है तो यहाँ पर क्या होता है यहाँ होता है तुलादान और कल मेरे बाकिवरी भक्त परिवार की ओर से हम तुलादान करने वाले तो आप लोग शामिल हो जाएए और कैसे आप लोग भी सेवा में शामिल हो सकते हैं वो हमारी टीम से जानकर ले लिजेगा हम यहाँ पर live session के जरीए आप लोगों तक ये information पहुचा रहे हैं और हमने बहुत सुन्दर दर्शन किये अभी जो दर्शन थे श्रिंगार बढ़ने के बाद थे यानि कि ठाकुर जी को जब श्रिंगार बढ़ने के बाद एक हलकी सी कैप पेना दी जाती है हलक भक्त परिवार से भक्त लोग भी जुड़े हैं जय हो जय हो तो यहाँ पर इन्होंने बहुत ही अच्छी विवस्ता भी रखी और यह तुलादान मंदिर यहां दिख सकते हैं और ठाकुर जी महराच की यहां ध्वजा के दर्शन आप लोग करेंगे तो यहां प्रणाम कर लिजे क्योंकि कल लाइव सेशन बहुत ही अच्छी अच्छी होने वाले हैं और कल जहां से हम लोग जाएंगे हम कल यहां से जाएंगे भेट द्वार का भेट द्वार का में भी दर्शन करेंगे और यहां पर तुलादान भी कल करने वाले तो आप लोग कहते हैं कि कैसे आ यहां पर आनदाने वाला है कल हम करने वाले हैं तुलादान जय हो कुझ बिहारी श्री हर्दाव जय हो तो देख सकते हैं यहां पर और यहां पर हम विराम देंगे live session को एक very short live session है यह सिर्फ ठाकुर्दी की यहां ध्वजा के दर्शन भी आप लोगो करें, कल बहुत सारे अच्छे दर्शन है, कल हम भेट द्वार का भी जाने वाले हैं, कलम यहां पर तुलादान भी करने वाले हैं, कलम यहां दर्शन भी करेंगे तो आनन्द आएगा, बिहारी जी माराज है कैसे होता है वो भी आपको कलम जानकारी देंगे कि भाईया यहाँ पर जो है श्राप की वज़े से अन जल की कमी रही उसकी वज़े से यह तोलादान होता है यहाँ पर अन दान किया जाता है श्री कुंज वैहरी श्री हर्दास